हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Fashion study में आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। तो चलिए इस समय जैसे कि आप लोगों को भी पता है कैंचियों के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं और डिटेल में पढ़ रहे हैं। और पिछली जो आप लोगों की क्लासें छूट गई होंगी, वीडियोस छूट गए होंगे, वो देख लीजिएगा कैंचियों के बारे में। और यहाँ पे भी मैं आप लोगों के लिए एक टॉपिक लेके आई हूँ, कटावदार कैंची मीन्स pinking scissors के बारे में लेके आई हूँ। यहाँ पे इस कैंची का प्रयोग सूती रूबी, देखिएगा इस कैंची का प्रयोग सूती रूबिया ऊनी या नाजुक वस्त्रों की सिलाई को सुंदर बनाने के लिए किनारों पर सजावट के लिए की जाती है। किस कैंची की बात की जा रही है यहाँ पे? pinking scissors की बात की जा रही है, कटावदार कैंची की बात की जा रही है। ध्यान दीजिएगा, इन कैंची का प्रयोग, देखिए इस कैंची का प्रयोग किस लिए किया जा रहा है? सूती, रूबिया, रेशमी या नाजुक वस्त्रों की सिलाई को सुंदर बनाने के लिए किनारों की सजावट के लिए की जाती है। यह आठ इंची से दस इंच तक, ध्यान दीजिएगा आठ इंची से ये दस इंच तक, अर्थात 20 सेंटीमीटर से लेके 25 सेंटीमीटर की होती है। 20 सेंटीमीटर से लेके 25 सेंटीमीटर तक की है ये। ध्यान दीजिएगा, मैं बार बार कह रही हूँ ये सभी टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग नोट्स बना लीजिए, आपके एग्जाम में भी हेल्प करेगी, CITS में भी हेल्प करेगी, और फिर आफ्टर जब इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी निकलेगी तो उन सब में भी ये सभी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को काम आएगी। इसके दोनों फरों पर कटाव कटे होते हैं, देखिए इसके दोनों फरों पे जो होते हैं वो कटाव होते हैं, ठीक है, कट होते हैं। सार, सारजू वाले, देखिए ध्यान दीजिएगा, सारजू करने वाले स्थानों पर भी तथा पतले कपड़ों पर भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। देखिए सरजू करने वाले स्थानों पर और पतले कपड़ों पे भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। देखिए इसके जो है कैंची होती है, जिगजैग टाइप की कटिंग होती है इससे, और बहुत ही अच्छा। देखिए जैसे कि हम फाइल्स वगैरह में भी अगर कोई चीज़ लगाते हैं, ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को, तो इससे अगर हम जो है थोड़ी सी डेकोरेशन कर देते हैं तो उसको जब फाइल में चिपकाते हैं तो थोड़ा अच्छा लगता है, और कपड़ों पे भी किनारों पे अगर हम कटिंग कर देते हैं तो थोड़ा देखने में अच्छा लगता है। और कटावदार कैंची ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा। इंच में भी इससे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, सेंटीमीटर में भी पूछ लिए जाते हैं, और ये CITS entrance exam में ये पूछा गया क्वेश्चन भी है। ध्यान दीजिएगा, आठ से दस इंच तक की इसकी लंबाई होती है। अगर सेंटीमीटर में बात की जाए तो 20 सेंटीमीटर से लेके 25 सेंटीमीटर तक की होती है। इन सभी चीज़ों का आप लोग ध्यान रखिएगा। बस कंटिन्यू वीडियो से बने रहिए, आगे आप लोगों को हेल्प इसी तरीके से होती रहेगी। और जिसने अभी तक मेरा टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। ऑनलाइन क्लासेज जिसको ज्वाइन करनी है और भी डिटेल में सभी चीज़ों के बारे में पढ़ना है, ऑनलाइन क्लासों को भी ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए संपर्क नंबर पर संपर्क करके। तो जल्दी ही मैं आप लोगों को फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो में। Thank you.